नहीं क्या हुआ हाँ हाँ तो कैसे हैं आप से बेड़े प्रस्टे आप सभी लोगों का आरेन गुरिया ब्लॉग्स में बहुत स्वागत है दोस्तो अभी साम के साथ बज रहें और में तरफ से आप सभी लोगों का गुड इवनिंग और दोस्तों आई हो पच्छे होंगे अपने घरों में अपने कामों में ब्यस्तोंगे क्योंकि अभी इस समय का महौल में आप लोगों को बता दो बहुत ज्यादा ठंडी है तो ठंडी से सबसे पहले तो बच के रहें ठीके और क्या रहा रहो? और फिलाल में आप लोगों को बता दूँं कि अभी फिलाल रुद्रांज को माता जी आई हुए हैं तो आप लोग साचाद दर्सन कर लीजिए माता जी के और कमेंड में जे माता दी जरूर बोलिए आपकी मनोकामना पूरी होगी क्योंकि साज साथ आप माता जी के दर्सन कर रहे हैं और बोबी क्या हल चाले कैसा रहा है इसकूल आज का मस्त है ठीक ठाक तो इस बार माक्स वगरा च्छिलाना है नहीं पढ़ाई उड़ाई तो तुम करती नहीं हो तो माक्स अपने आप थोड़ी ना जाएंगे और फिलाल ठंड ज्यादा है तो ठंड के लिए हम लोगों ने कुछ जुगार किया है भी दिखाते हैं आप लोगों को अब देख रहे हैं सामने तसले में आग को हम लोगों ने जला रखा है क्योंकि हम लोग पीटर नहीं यूज करते हैं और गुडिया को ठंडी फिलाल बहुत ज्यादा लग रहे हैं देखो रुमाल बांध के रखी हुए है तो यहां भरता रोटी चल रहा है बरता रोटी क्यों खाते हैं सहां मात बगरा निकलती है हम लोग नहीं कड़े हैं सामने देख सकते हैं and सामने देख सकते हैं बड़ी हासा आलू रखा हुआ यह थैंधर अभी रोटी बनेगी च्टनी और छटनी और रोटी खाएंगे ठंड ज्यादा है इसलिए हम लोगों ने आग को कमरे के अंदर ही जला के रख लेते हैं आराम से हाथ वगरा सेखते रहते हैं ताकि ठंड से थोड़ा सा निजात पा सकी है और रुद्रांस क्या करें बाबू तुम क्या हुआ टोपी उता रहे हैं और इसके मैं आप लोगों को दिखा दूँ कि इसके पूरे सरीर पे न छोटे छोटे देख सकते हैं छोटे छोटे डॉट टाइप में दाने होएं पूरे सरीर पे हैं तो फिराल ये माता जी हैं मैंने कई लोगों को दिखाया तो बोले माता ज जाएगा और चलिए क्या वह बाबू कि तकलीफ है है तकलीफ में भी जो मुश्कुराए है उसे कहते हैं लौपुरुस हां हां भूपुरुस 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 हा भूपुरुस हां भूपुरुस हां भूपुरुस हां भूपुरुस हां भूपुरुस हां भूपुरुस हां भूपुरु बोलो अभी बुह आ जाएंगी तुम अभी बोलो कि बुह आ जाएंगी तो फिलाल दोस्तो इस समय ठंड ज्यादा है तो अपने बच्चों का ज्यादा ध्यान रखे ठीक है अच्छे से कपड़े पहना के घर के बाहर कम से कम निकलने दे ठीक है क्योंकि हावाई समय बहुत ज बाड नहीं लगना चीए ठीक है और बता दू पहले तो रुदरांस को सरदी लगी सरदी का इलाज हुआ जिसको निमोनिया कहते हैं डॉक्टर ने बोले निमोनिया है तो इसके बाद में फिर बुखार आ गया बुखार का इलाज होते होते अब इसको माता जी निकल लई त तो फिलाल अब देखते हैं एक दो दिन तक अगर सकता भगवाने चाहा मातारानी चाहा तो अच्छा हो जाएगा नहीं होगा तो शुक्ट डॉक्टर को दिखाना ही पड़ेगा चांस नहीं ले सकते हैं छोटे दक्षे की बीमारी में है बाए बोलो सभी को सभी को बाए ब बुआ बोलो उठोगे क्या बोलो बोलो बुझा बुलालो बुआ को बुलालो और और नहीं वेड़ा. काम हो में हाँ बुआ के घर पे एक ननी परी आई है ए बाबू ए बाबू रुद्रांस ए रुद्रांस परी आई है बुआ के घर में छोटी सी परी आई है परी छोटी सी परी आई है यह परा बैठा है यह परा बैठा है ओ परा बैठा है और बाल इसके देखो कैसे हो गए आप देखो, देखो अब देखो भाई अब देखो भाई बूद्रांस कैसे प्यार करते हैं भाई बैने नापस में थोड़ा सा पीछो जाओ थोड़ा सा पीछो जाओ बस बस हाँ ए ए क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ बूद्रांस बहुच में चलो चलो ठीक है कोई बात नहीं प्रेंडो फट गिर जाएगे दो रहा लग तु है गिर जाएगा तो भी क्या हुआ हाँ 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 हाँ